Subscribe KALYANI Online Classes channel for all exams.
नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो के चौथे पार्ट में। शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज हमारी चल रही है, इसमें हम आज पुनः एक बार आपके सामने हैं और बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस पर। दोस्तों, क्वेश्चंस पर बात करने से पहले आ, मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। देखिए, एक बुक है शैक्षिक प्रबंधन, ये है डॉक्टर दीपा मेहता जी की ये बुक है। डॉक्टर दीपा मेहता वरिष्ठ प्रवक्ता हैं शिक्षा संकाय काशी हिंदू विश्वविद्यालय बनारस में। दोस्तों, बहुत अच्छी किताब है, आप इस किताब को परचेज कर सकते हैं अगर आप Educational Management के बारे में थोड़ा पढ़ना चाहते हैं तो। पी एच आई पब्लिकेशन की ये बुक है और मेरे को ये बुक पढ़ने का मौका मिला। काफ़ी अच्छे से मैम ने इस बुक में डिस्क्राइब किया है चीज़ों को और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पीछे बुक में मैम ने दिए हैं। तो आप एक बार इस बुक को परचेस कर सकते हैं। बहुत सस्ती किताब है, बहुत महंगी नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी किताब है। आप अगर प्रबंधन के बारे में, मैनेजमेंट के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप इस बुक को परचेस अवश्य करें। दोस्तों, कुछ क्वेश्चंस को लेके आपकी शंकाएं आ रही हैं और मैं समय-समय पर उनका जो है उत्तर भी आपको दे रहा हूं। और ऑप्शन मैंने आपको पिछले वीडियो में दिया ही था कि यदि आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो अपना नंबर कमेंट्स बॉक्स में दें। एक दो साथियों ने नंबर दिए हैं, मैंने उनको कॉल भी किया है, बात की हुई है एक दो साथियों से, एक दो साथियों का फ़ोन पिक नहीं हुआ है। तो दोस्तों, ये सारी बातें थीं और इसके बाद एक या दो पार्ट हम Educational Management और एडमिनिस्ट्रेशन पर और बात करेंगे और उसके बाद हम लोग टीचर Education के साथ साथ रिसर्च मेथडोलॉजी पर सीधे आ जाएंगे। और उम्मीद करते हैं कि जितना भी आ, हम लोग डिस्कस करेंगे वो फ्रूटफुल हो और जो भी हमारा जो आपसे बात हो रही है और जो भी बात आगे भी हो वो ऐसी हो कि जिसका कोई उद्देश्य हो, है ना। अगर एक स्वास्थ्य कह सकते हैं कि स्वस्थ तरीके से हम लोग वार्तालाप करते हैं तो निश्चित तौर पर उसका कुछ ना कुछ फल हमें अवश्य मिलेगा। तो दोस्तों, शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन, Educational Administration and Management के इस वीडियो में आपका एक बार पुनः स्वागत है। तो बिना कोई देर किए आइए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो जो है पार्ट फोर। तो दोस्तों, जो हमारा पहला प्रश्न है, हमारा पहला प्रश्न है, प्रबंधन के पांच घटक पी ओ सी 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 होते हैं, यह परिभाषित किया। इसके हमारे चार ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है लुइक, सेकंड ऑप्शन है कुट्ज, थर्ड ऑप्शन है ग्यूलिक और चौथा ऑप्शन है हमारा फेयोल। दोस्तों, जो प्रबंधन के पांच घटक हैं, P O C C C, P O C C C, जिसमें planning, organising, coordinating, sorry commanding, coordinating and controlling, ये पांच घटक हैं। यह परिभाषित किया है आपका फेयोल महोदय ने, हेनरी फेयोल। हेनरी फेयोल ने ये पांच घटक बताए हैं। पहला घटक आपका प्लानिंग है, दूसरा है ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा है कमांडिंग, चौथा ऑप्शन है कोऑर्डिनेटिंग और पांचवा ऑप्शन है आपका कंट्रोलिंग। तो ये पांच ऑप्शंस हैं, ये फेयोल महोदय के बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। लूथर गुलिक के अनुसार प्रबंधन के सात तत्व होते हैं जिनमें सीओ का अर्थ होता है। ऑप्शंस हमारे हैं, पहला ऑप्शन है संगठन, दूसरा ऑप्शन है समन्वय, तीसरा ऑप्शन है नियुक्ति और चौथा ऑप्शन है हमारा निर्देशक। तो दोस्तों जो लूथर ग्यूलिक ने ऑप्शंस, सात ऑप्शन बताए हैं, सात तत्व बताए हैं कह सकते हैं प्रबंधन के, उसमें पहला है प्लानिंग, दूसरा है ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा है आपका स्टफिंग और चौथा है डायरेक्टिंग और पांचवा है कोऑर्डिनेटिंग। सी ओ का मतलब क्या है? कोऑर्डिनेटिंग, मतलब समन्वय। कोऑर्डिनेटिंग हुआ समन्वय, इसका आंसर है। उसके बाद रिपोर्टिंग और बजटिंग, ये इनके दो अगले तत्व हैं। तो ये कुल मिलाकर सात तत्व लूथर ग्यूलिक ने अपने प्रबंधन के बताए हैं, जिसमें सीओ का अर्थ होता है कोऑर्डिनेटिंग, समन्वय जिसको हम बोलेंगे। तो इसका जो क्वेश्चन हमारा सेकंड है, इसका सही उत्तर बी है, समन्वय। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रबंधन के क्षेत्र में कला एवं विज्ञान, दोस्तों ये विज्ञान है, इसको विज्ञान पढ़िएगा प्लीज। विज्ञान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, परिभाषित किया। क्वेश्चन पुनः देखें, प्रबंधन के क्षेत्र में कला एवं विज्ञान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, परिभाषित किया। ऑप्शन एक है हमारा फेयोल, हेनरी फेयोल, दूसरा है हमारा हिलकार्ट, तीसरा ऑप्शन है एलन और चौथा ऑप्शन है हमारा इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है कि प्रबंधन के क्षेत्र में कला एवं विज्ञान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, ये परिभाषित किया है हमारा हिलकार्ट ने। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रबंधन वह कार्य है जो किसी प्रबंधक को करना पड़ता है, ये कथन किसका है? फोर्थ क्वेश्चन है हमारा ये कि शैक्षिक प्रबंधन वह कार्य है जो किसी प्रबंधक को करना पड़ता है, ये कथन है फेयोल महोदय का, या सेकंड ऑप्शन टेलर का, थर्ड ऑप्शन है दिफमर का और डी ऑप्शन है एलन का। तो दोस्तों जो ये कथन दिया गया है कि शैक्षिक प्रबंधन वह कार्य है जो किसी प्रबंधक को करना पड़ता है, ये एलन महोदय का कथन है। एलन महोदय ने ये जो है बात कही है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
शैक्षिक प्रबंधन के मूल तत्व हैं निर्णय लेना, पहला पॉइंट, सॉरी पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन है मानवीय संबंध, दूसरा ऑप्शन है समस्या समाधान और तीसरा ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these. तो दोस्तों जो शैक्षिक प्रबंधन है इसके जो मूल तत्व हैं ये तीनों ही इसके मूल तत्व हैं, निर्णय लेना, मानवीय संबंध और समस्या समाधान। तो जो इसका उत्तर है उपरोक्त सभी, ये इसका सही उत्तर है। तो शैक्षिक प्रबंधन के ये मूल तत्व हैं, निर्णय लेना, मानवीय संबंध और समस्या समाधान। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। प्रबंधन का हृदय कहा जाता है। ऑप्शन ए अभिप्रेरणा, ऑप्शन बी संगठन, ऑप्शन सी पूंजी, ऑप्शन डी अधिगम। दोस्तों जो प्रबंधन है, मैनेजमेंट है, उसका हृदय कहा जाता है अभिप्रेरणा को, मोटिवेशन को। क्या आप जितना भी मतलब इसमें मोटिवेट है अपने साथियों को करते हैं, कोलीग को करते हैं, जितने वर्कर्स हैं उनको करते हैं, तो निश्चित तौर पर आप प्रबंधन उतना ही अच्छे से कर पाएंगे। और मोटिवेशन जो है एक ऐसा तत्व है प्रबंधन के अंदर कि अगर मोटिवेशन नहीं होगा तो आपको प्रबंधन करने में, किसी भी चीज़ का मैनेजमेंट करने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए कहीं ना कहीं अभिप्रेरणा को प्रबंधन का हृदय कहा जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। स्टफिंग संतोषजनक एवं संतुष्ट कार्य शक्ति को प्राप्त करने तथा उसे बनाए रखने का कार्य करता है, परिभाषित किया। ए ऑप्शन है जे बी सियर्स का, दूसरा ऑप्शन है जॉर्ज टेरी, थर्ड ऑप्शन है मैरी पार्कर फॉलेट और डी ऑप्शन है प्रोफेसर एलन का। दोस्तों स्टफिंग संतोषजनक एवं संतुष्ट कार्य शक्ति को प्राप्त करने तथा उसे बनाए रखने का कार्य करता है, यह कथन जो है जॉर्ज टेरी का है। जॉर्ज टेरी ने ये परिभाषा दी है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राज्य स्तर का शैक्षिक प्रशासन किसके अधीन होता है? मुख्यमंत्री के, शिक्षा मंत्री के, शिक्षा सचिव के या शिक्षा निदेशालय के? दोस्तों अगर राज्य स्तर की बात करें, राज्य स्तर पर जो शैक्षिक प्रशासन होता है पूर्ण रूप से वो आपके शिक्षा मंत्री के अधीन होता है। शिक्षा जो, जो भी शिक्षा मंत्री होता है, पूरा शैक्षिक प्रशासन, चाहे वो आपका जिस मंत्रालय में हो, चाहे वो माध्यमिक हो, हायर हो, या फिर आपका बेसिक हो, तो जो उसका मंत्री होता है, उस माध्यमिक शिक्षा मंत्री हो या हायर शिक्षा, हायर मतलब कह सकते हैं हायर एजुकेशन का मंत्री हो, वो उसी के अधीन होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रारंभिक शिक्षा विभाग में पंचायत स्तर पर होता है। ऑप्शन है बीईओ, डीईओ, सीबीईओ और पीईईओ। दोस्तों अगर प्रारंभिक जो प्राइमरी एजुकेशन है उस शिक्षा विभाग में पंचायत स्तर पर क्या होता है, बीईओ होता है, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर इसको बोलते हैं, खंड शिक्षा अधिकारी। ये प्रारंभिक स्तर पर होता है, पंचायत स्तर पर, ब्लॉक लेवल पर कह सकते हैं इसको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, यह कथन किसका था? राधाकृष्णन आयोग, कोठारी कमीशन, यशपाल समिति या मुदालियर आयोग। ये चार इसके ऑप्शन हैं। तो दोस्तों जो भारत का भविष्य है उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, ये कथन था कोठारी आयोग का। 1964 टू 66 में जो कोठारी कमीशन बना था, उसने जो अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, तो रिपोर्ट के प्रारंभ में ही उसने ये वाक्य बोला था कि भारत का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है। जो कोठारी आयोग ने राष्ट्रीय विकास को शिक्षा का मुद्दे मुख्य उद्देश्य भी माना था। उन्होंने कहा था कि अगर किसी राष्ट्र का विकास हमें करना है तो पहला कार्य हमें करना होगा कि हमें वहाँ की जो शिक्षा है उसका विकास करना होगा। ये हमारा मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। अगर शिक्षा का विकास होगा तो निश्चित तौर पर उस राष्ट्र का भी विकास होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जे हॉटले के अनुसार शैक्षिक प्रबंधन का तत्व नहीं है। प्रणाली, दूसरा ऑप्शन प्रदा, तीसरा ऑप्शन है अदा और डी है आपका प्रक्रिया। प्रोसेस मतलब प्रणाली आपका हो गया, प्रणाली, प्रदा, अदा और प्रक्रिया। दोस्तों जो तत्व नहीं है वो आपका प्रणाली है, ये शैक्षिक प्रबंधन का तत्व नहीं है जे हॉटले के अनुसार। बाकी जो इनपुट है, आउटपुट है और प्रोसेस है, ये तीनों जो है तत्व हैं शैक्षिक प्रबंधन के। इसमें प्रणाली जो है ये तत्व नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रबंधन का मस्तिष्क माना जाता है। प्रबंधन का मस्तिष्क अभिप्रेरणा को, नियंत्रण को, समन्वय को या संगठन को। दोस्तों हम पीछे क्वेश्चन देखे थे वो प्रबंधन का हृदय माना जाता है, वो अभिप्रेरणा को माना जाता है। ध्यान रखिएगा। अगर मस्तिष्क की बात करें तो मस्तिष्क जो माना जाता है वो संगठन को माना जाता है। प्रबंधन का मस्तिष्क संगठन को माना जाता है और प्रबंधन का जो हृदय है वो किसे माना जाता है? वो अभिप्रेरणा को माना जाता है। दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जो हमारा अगला प्रश्न है, विद्यालय का हृदय है। हमारे ऑप्शंस हैं पुस्तकालय, दूसरा हमारा ऑप्शन है छात्र, तीसरा ऑप्शन है प्रधानाचार्य और अगला ऑप्शन हमारा जो डी है वो है शिक्षक। तो दोस्तों जो विद्यालय का हृदय होता है वह होता है पुस्तकालय। पुस्तकालय को जो है विद्यालय का हृदय माना जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन का एक प्रमुख कारण व्यक्तिगत है तो दूसरा कारण है क्या है? मतलब दूसरा कारण, पहला कारण व्यक्तिगत है तो दूसरा कारण क्या है? ऑप्शन ए सामाजिक, दूसरा है भौगोलिक, तीसरा सांस्कृतिक और चौथा कारण वातावरणीय। तो दोस्तों प्रशासन की बात करें तो प्रशासन का एक जो प्रमुख कारण वो व्यक्तिगत है और दूसरा कारण है वातावरणीय। वातावरणीय जो कारण है वो उसका सेकंड रीजन है। तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का ठीक है, क्योंकि व्यक्तिगत कारण के बाद वातावरणीय कारक कारण होता है जो जो है शैक्षिक प्रशासन को बहुत अधिक मात्रा में प्रभावित करता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन योग है शिक्षा और प्रशासन का, प्रशासन और शासन का, शिक्षा और शासन का, उक्त सभी का। दोस्तों जो शैक्षिक प्रशासन जो योग है वो शिक्षा एवं प्रशासन का योग है। शैक्षिक प्रशासन, शिक्षा और प्रशासन, इन दोनों का ये योग है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन संबंधित है निरीक्षण से, ऑप्शन बी धार्मिक प्रबंधन से, ऑप्शन सी विद्यालय प्रबंधन से और ऑप्शन डी पाठ्यक्रम निर्धारण से। तो दोस्तों जो शैक्षिक प्रशासन संबंधित है वो विद्यालय प्रबंधन से संबंधित है, तो इसका ऑप्शन जो सी है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। भारत में शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र में व्यवस्था है केंद्रित, विकेंद्रित, समान व्यवस्था या अधिनायकवादी व्यवस्था। दोस्तों ये चार ऑप्शंस हैं कि भारत में शैक्षिक प्रशासन के क्षेत्र में कैसी व्यवस्था है। तो दोस्तों भारत में जो शैक्षिक प्रशासन की जो के क्षेत्र में जो व्यवस्था है वो एक विकेंद्रीकृत व्यवस्था है, ठीक है। तो समान व्यवस्था नहीं है, अधिनायक व्यवस्था भी नहीं है और वो केंद्रित भी नहीं है। वो कैसी है? विकेंद्रित व्यवस्था है, इधर दाएं बाएं फैली हुई व्यवस्था है, एकदम विकेंद्रित है उसको है। तो इसका जो ऑप्शन है वो सही बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है।
अगले क्वेश्चन को देखते हैं। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का संबंध है। ऑप्शन ए उच्च शिक्षा से, ऑप्शन बी माध्यमिक शिक्षा से, ऑप्शन सी प्राथमिक शिक्षा से और ऑप्शन डी है तकनीकी शिक्षा से। दोस्तों आसान क्वेश्चन है, आप लोग इसको जरूर पढ़े होंगे। जो निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का संबंध है वो रहा है प्राथमिक शिक्षा से। ऑप्शन सी जो है इसका ठीक है। प्राथमिक लेवल पर ही शिक्षा जो है फ्री और कंपलसरी है, निःशुल्क एवं अनिवार्य है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। विद्यालय प्रबंधन प्रक्रिया के अंग हैं नियोजन, संगठन, नियंत्रण या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो विद्यालय प्रबंध प्रक्रिया प्रबंधन प्रक्रिया के जो अंग हैं वो उपयुक्त सभी चारों इसके अंग हैं, चाहे वो नियोजन हो, चाहे वो संगठन हो, चाहे वो नियंत्रण हो। तो इस क्वेश्चन का जो उत्तर है ऑप्शन डी ठीक है, उपरोक्त सभी इसके अंग हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विद्यालय प्रबंधन को न ज़्यादा कठोर न ज़्यादा लचीला होना चाहिए प्रदर्शित करने वाला सिद्धांत है। मतलब ये कौन सा सिद्धांत है जो ये कहता है कि विद्यालय प्रबंधन को न ज़्यादा कठोर होना चाहिए और न ज़्यादा लचीला होना चाहिए। ऑप्शंस हमारे हैं, जो पहला ऑप्शन है अपवाद का सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है अनुरूपता का सिद्धांत, तीसरा ऑप्शन है लॉज का सिद्धांत और चौथा ऑप्शन है औपचारिकता का सिद्धांत। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो उत्तर है ऑप्शन सी लॉज का सिद्धांत। ये कहता है कि विद्यालय प्रबंधन को ना ही तो ज़्यादा कठोर होना चाहिए और ना ही ज़्यादा लचीला होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का ठीक था। शैक्षिक प्रबंधन में अनुशासन के तत्वों में से जो नहीं है वह है। मतलब शैक्षिक प्रशासन में जो के अनुशासन में जो तत्व हैं उनमें से कौन सा तत्व नहीं है। पहला है ज्ञान, दूसरा है अभ्यास, तीसरा है अनुभूति और चौथा है सुरक्षा की भावना। तो दोस्तों शैक्षिक प्रबंधन में जो अनुशासन के तत्वों में जो तत्व सम्मिलित नहीं है वह है सुरक्षा की भावना। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ये अनुशासन के तत्वों में नहीं है। बाकी जो ज्ञान है, अभ्यास है और अनुभूति है ये इसके अनुशासन में सम्मिलित हैं, जबकि सुरक्षा की भावना जो है इसमें सम्मिलित नहीं है। अगले प्रश्न को देखते हैं। शिक्षा के विकास के लिए व्यवस्थित योजना बनाने को कहा जाता है। क्वेश्चन एक बार पुनः देखें, शिक्षा के विकास के लिए व्यवस्थित योजना बनाने को कहा जाता है।
स्वावलंबी योजना, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी है दूरगामी योजना, ऑप्शन सी शैक्षिक योजना और ऑप्शन डी है शैक्षिक विकास। तो दोस्तों शिक्षा के विकास के लिए व्यवस्थित योजना बनाने को कहा जाता है शैक्षिक नियोजन। शैक्षिक नियोजन इसको कहा जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, नियोजन तंत्र के स्तरों में से जो नहीं है, मतलब कौन सा स्तर नहीं है इसके अंदर दिए हैं ऑप्शंस हमारे। हमारा ए ऑप्शन है मध्य स्तर, ऑप्शन बी है जिला स्तर, ऑप्शन सी है राज्य स्तर और ऑप्शन डी है केंद्रीय स्तर। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है मध्य स्तर जो है वो नियोजन तंत्र के स्तरों में से नहीं है ये मध्य स्तर। बाकी जो जिला स्तर है, राज्य स्तर है, केंद्रीय स्तर है, ये सब नियोजन तंत्र के स्तरों के अंतर्गत आते हैं, जबकि जो मध्य स्तर है वो इसके अंदर सम्मिलित नहीं है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी प्रबंधन की एक विशेषता है? ऑप्शन ए है प्रबंधन एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, ऑप्शन बी प्रबंधन एक प्रत्यक्ष शक्ति है, ऑप्शन सी प्रबंधन लक्ष्यपरक होता है और ऑप्शन डी है प्रबंधन केवल एक विज्ञान है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, प्रबंधन एक लक्ष्यपरक होता है। मतलब कोई ना कोई इसका एक गोल होता है, उस गोल को प्राप्त करने के लिए ही जो है प्रबंधन होता है। अगले क्वेश्चन को दोस्तों देखते हैं। एम बी ओ का बृहद रूप है management before operation, A option. B है आपका management by objectives, C option है मैनेजमेंट बाय ऑर्डर और डी ऑप्शन है मैनेजर बाय ऑर्डर। तो दोस्तों जो एम बी ओ है इसका जो सही उत्तर है वह है option B management by objectives. ये इसका बृहद रूप है, बृहद स्वरूप कह सकते हैं। इसका सही उत्तर भी यही है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आलोचनात्मक मार्ग विधि सीपीएम किसका एक रूप है? आलोचनात्मक मार्ग विधि जो सीपीएम है एक स्वरूप, इसका एक रूप है PERT, MBO, TE या एलबीडीक्यू। ये हमारे ऑप्शंस हैं। तो दोस्तों जो जो आलोचनात्मक मार्ग विधि है वो किसका एक रूप है? वो रूप है PERT का, programme evaluation and review technique, इसकी फुल फॉर्म है programme evaluation and review technique. तो दोस्तों ये इसका आंसर ए, इसका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सत्ता एवं कार्य संलग्नताओं के स्वरूप मिलकर आदेश अनुपालन के कितने प्रकार बनाते हैं? क्वेश्चन एक बार दोस्तों दोबारा देखें। सत्ता एवं कार्य संलग्नताओं के स्वरूप मिलकर आदेश अनुपालन के कितने प्रकार बनाते हैं? ऑप्शन ए है चार, ऑप्शन बी है छः, ऑप्शन सी है आठ और ऑप्शन डी है नौ। तो दोस्तों जो सत्ता एवं कार्य संलग्नताओं के स्वरूप मिलकर आदेश अनुपालन के जो प्रकार बनाते हैं वो नौ प्रकार बनाते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन को दोस्तों देखते हैं। कुल गुणवत्ता प्रबंधन की तकनीक है। कुल गुणवत्ता प्रबंधन की तकनीक है। Option A benchmarking, option B गुणवत्ता व्रत, ऑप्शन सी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो कुल गुणवत्ता प्रबंधन की तकनीक है वो दोनों ही, चाहे वो बेंचमार्किंग हो या गुणवत्ता व्रत हो, दोनों ही इसकी प्रबंधन की तकनीक है। तो उपरोक्त दोनों ही इसके सही उत्तर हैं, ए और बी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। संगठनात्मक विकास की एक युक्ति है। ऑप्शन चार हमारे इसमें दिए हैं। पहला ऑप्शन है टी समूह प्रशिक्षण, ऑप्शन बी है आदेश अनुपालन, ऑप्शन सी है पृष्ठपोषण और ऑप्शन डी है मूल्यांकन। तो दोस्तों संगठनात्मक विकास की एक युक्ति है, वह है आपका टी समूह प्रशिक्षण, जो है एक युक्ति है संगठनात्मक विकास की। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। टी समूह कितने व्यक्तियों का समूह होता है? ऑप्शन ए है 10 से 12 व्यक्तियों का समूह, ऑप्शन बी 12 से 14 व्यक्तियों का समूह, ऑप्शन सी 14 से 16 व्यक्तियों का समूह और ऑप्शन डी 10 से 20 व्यक्तियों का समूह। तो दोस्तों टी समूह जो है कुल मिलाकर जो होता है वो 10 से 12 व्यक्तियों का एक समूह होता है। 10 से 12 व्यक्ति टी समूह के अंदर होते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। काइजन एक शब्द है, कौन सी भाषा का शब्द है ये बताना है आपको। ये जर्मन भाषा का शब्द है, चीनी भाषा का शब्द है, जापानी भाषा का शब्द है या फ्रेंच भाषा का शब्द है। तो दोस्तों जो काइजन एक शब्द है वो शब्द है आपका एक जापानी भाषा का, जापानी लैंग्वेज का ये शब्द है काइजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
एक समय में एक आदेश प्रशासन के किस सिद्धांत को व्यक्त करता है? एक समय में एक आदेश प्रशासन के किस सिद्धांत को व्यक्त करता है? ऑप्शन ए कार्य विभाजन का सिद्धांत, ऑप्शन बी समानता का सिद्धांत, ऑप्शन सी आदेश की एकता का सिद्धांत और ऑप्शन डी है सहयोग का सिद्धांत। तो दोस्तों, एक समय में एक आदेश प्रशासन के सिद्धांत को जो व्यक्त करता है वह करता है आदेश की एकता का सिद्धांत। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन का विकेंद्रीकरण सिद्धांत दर्शाता है अधिकारों के केंद्रीकरण को, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी अधिकारों के हनन को, ऑप्शन सी अधिकारों के विकेंद्रीकरण को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, जो शैक्षिक प्रशासन का विकेंद्रीकरण सिद्धांत दर्शाता है वो अधिकारों के विकेंद्रीकरण को दर्शाता है। जो हमारा सी ऑप्शन है वो उसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। शैक्षिक प्रशासन के आवश्यक तत्व हैं संसाधनों का उचित उपयोग, पर्याप्त संप्रेषण, ऑप्शन सी व्यक्तिगत महत्ता, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों, जो शैक्षिक प्रशासन के आवश्यक तत्व हैं वो उपरोक्त सभी हैं, चाहे वो संसाधन का उचित उपयोग हो, पर्याप्त संप्रेषण हो या व्यक्तिगत महत्ता हो, ये तीनों ही जो है शैक्षिक प्रशासन के आवश्यक तत्व हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं। नेतृत्व कौशल अनुसूची में कथन हैं, मतलब कितने कथन हैं नेतृत्व कौशल अनुसूची में? Option A 122, option B 130, option C 125 और ऑप्शन डी 150। तो दोस्तों, जो कौशल नेतृत्व कौशल अनुसूची है उसके अंदर कथनों की संख्या है 125, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। 125 कथन कुल मिलाकर नेतृत्व कौशल अनुसूची में सम्मिलित किए गए हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेतृत्व कौशल अनुसूची नेतृत्व के कितने पक्षों का मापन करती है? Option A 10, option B 9, option C 8, option D 20। तो दोस्तों, जो नेतृत्व कौशल अनुसूची नेतृत्व के जो पक्षों का मापन करती है वो कुल मिलाकर आपके 9 ऐसे पक्ष होते हैं, 9 ऐसे पक्ष होते हैं नेतृत्व के जिनका वो मापन करती है। तो नेतृत्व कौशल अनुसूची नेतृत्व के 9 पक्षों का मापन करती है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
एल एम एक्स सेवन का बृहद रूप है, बृहद स्वरूप है, sorry L M X seven का बृहद स्वरूप है। ऑप्शन ए कम वरीयता प्राप्त कर्मचारी पैमाना, ऑप्शन बी नेता सदस्य विनिमय उपकरण, ऑप्शन सी नेतृत्व कौशल अनुसूची और ऑप्शन डी है बहुकारक नेतृत्व प्रश्नावली। तो दोस्तों एल एम एक्स जो सेवन का बृहद स्वरूप है वो है आपका नेता सदस्य विनिमय उपकरण, एल एम एक्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस शैली में कर्मचारियों की आवश्यकताओं को परिवर्तित अथवा रूपांतरित एवं उनकी सोच को पुनर्निर्देशित किया जाता है। मध्यवर्ती शैली, पितातुल्य शैली, रूपांतरण शैली या जनतंत्रीय शैली। देखिए दोस्तों, इस शैली में कर्मचारियों की आवश्यकताओं को परिवर्तित एवं रूपांतरित एवं उनकी सोच को पुनः निर्देशित किया जाता है। ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, इसकी जगह इसको किस पढ़िएगा, किस शैली में, किस शैली में कर्मचारियों की आवश्यकताओं को परिवर्तित अथवा रूपांतरित एवं उनकी सोच को पुनः निर्देशित किया जाता है। ऑप्शन हमारे यहाँ मध्यवर्ती शैली, दूसरा है पितातुल्य शैली, तीसरा है आपका रूपांतरण शैली और चौथा है जनतांत्रिक जनतांत्रिक शैली। तो दोस्तों जो सही उत्तर है वो है रूपांतरण शैली, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। रूपांतरण शैली में ही कर्मचारियों की आवश्यकताओं को परिवर्तित एवं रूपांतरित कर उनकी सोच को पुनर्निर्देशित किया जाता है। रूपांतरण शैली, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सहयोगी नेता के ऑप्शन इसमें दिए हैं, प्रेरणात्मक वचनबद्धता, समर्पण को बढ़ावा, आशाओं एवं सहभागिता में स्थिरता या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो नेता के गुण हैं, जो सहयोगी नेता के जो विशेषताएं दी गई हैं वो उपरोक्त सभी हैं। सहयोगी नेता के प्रेरणात्मक वचनबद्धता होती है, ने, नेता में कह भी सकते हैं इसको, जो सहयोगात्मक नेता होता है उसमें समर्पण को बढ़ावा, आशाओं एवं सहभागिता में स्थिरता, ये जो चारों ऑप्शन हैं वो तीनों ऑप्शन हैं इसके सही हैं, उपरोक्त सभी इसका डी ऑप्शन इसका सही है। सहयोगी नेता में क्या क्या गुण होते हैं, तो प्रेरणात्मक वचनबद्धता, समर्पण को बढ़ावा, आशाओं एवं सहभागिता में स्थिरता। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। प्रासंगिक पुरस्कार से तात्पर्य है लाभ में भागीदारी, मनोवैज्ञानिक एवं भौतिक पुरस्कार, वेतन में ह्रास, अवनति।
दोस्तों, <clears throat> जो प्रासंगिक पुरस्कार से तात्पर्य है वह मनोवैज्ञानिक अथवा भौतिक पुरस्कारों से। तो प्रासंगिक पुरस्कार से तात्पर्य मनोवैज्ञानिक अथवा भौतिक पुरस्कार से है। इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन बी है ये राइट आंसर है। दोस्तों, ये हमारे आज के क्वेश्चन थे। निश्चित तौर पर उम्मीद करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे, पसंद भी आए होंगे। एक दो क्वेश्चन में लास्ट में थोड़ा सा मिस्टेक है, प्लीज़ वो करेक्ट कर लीजिएगा, बाद में मैंने बोल दिया है। और अगर किसी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट है तो प्लीज़ अपना कमेंट्स आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, मैं उसका उत्तर आपको निश्चित तौर पर दूंगा। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो पार्ट फोर, जो Educational Administration and Management, शैक्षिक प्रशासन एवं प्रबंधन का। अगले वीडियो में हम कल बात करेंगे आपसे, और उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन जो है आपके लिए लाभप्रद रहेंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं कल अगले वीडियो में। नमस्कार।